नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल Jjcivilengineer पर। आज हम बात करेंगे Material calculation के बारे में कि हम Material जो भी हमारा घर बनाते हैं उसमें हम Material कैसे निकालें। तो हम बात कर रहे हैं कि जैसे concrete के लिए, तो जब हम concrete की बात करते हैं तो उसमें हमारा concrete में सीमेंट सैंड यानी कि सीमेंट, बालू, स्टोन बैलास्ट यानी कि गिट्टी का मिश्रण होता है। और जब हम इसको मिलाते हैं तो जैसे हम मिलाएंगे, अगर मिलाने के बाद इसको पानी के साथ जब मिलाते हैं तो इसका वॉल्यूम जो कि आयतन है वो कम हो जाता है। इसलिए जब भी हम Material को कैलकुलेट करते हैं तो ये कम क्यों होता है वो हम आपको बता दें कि जैसे कि गिट्टी हमारी होती है, तो अगर मान लीजिए कि हम एक तसला गिट्टी कहीं पे रखे हैं तो उसमें बालू डालते हैं तो बालू उसमें कुछ मात्रा में अंदर चला जाता है। क्यों? क्योंकि उसके जो गिट्टी है उन सब के बीच में छिद्र होता है। गिट्टी जैसे कुछ गिट्टियाँ रखी हुई हैं उन सब के बीच में छिद्र रहता है। इसलिए जब हम उसमें बालू डालेंगे, सीमेंट डालेंगे तो उसका जो वॉल्यूम यानी कि आयतन है वो कम हो जाएगा। तो इसलिए जब भी हम Material मंगाते हैं तो इसको ध्यान में रखते हुए मंगाते हैं। और थोड़ा बहुत हमारा Material जो होता है घर बनाते समय इधर उधर भी गिर जाता है, जिससे कि हमारा कुछ Material नुकसान भी होता है। इसको इन दिनों चीज़ों को ध्यान में रखकर हमें Material ज़्यादा मात्रा में मंगाना पड़ता है। और वो कितना ज़्यादा मंगाना पड़ता है वो भी हम आपको बता दें कि वो बावन परसेंट यानी कि अगर जो हमें सौ फीट क्यूब मंगाना था वो हमें एक सौ बावन फीट क्यूब से लेकर पचपन परसेंट यानी कि एक सौ पचपन फीट क्यूब मंगाना पड़ेगा। तो जनरली एक, एक सौ बावन फीट क्यूब हम मंगा देंगे तो हो जाएगा हमारा।
तो वाइट्स को ध्यान में रखते हुए बाज़ार से हमें बावन से पचपन परसेंट एक्स्ट्रा Material मंगाना होता है। तो अगर सौ फीट क्यूब अगर हमें ढालना है concrete को तो हमें एक सौ बावन या एक सौ पचपन फीट क्यूब मंगाना ही पड़ेगा, जो कि जिसमें सीमेंट, बालू, गिट्टी यह तीनों मिलाकर होता है। तो उसको निकालने के लिए भी हम फार्मूला बता देंगे अगले वीडियो में। तो ये देखिए, सौ मीटर क्यूब के लिए एक सौ बावन मीटर क्यूब हमें मंगाना पड़ेगा। ऐसे ही बात कर लें दस मीटर क्यूब के लिए एक पंद्रह दशमलव दो मीटर क्यूब हमें मंगाना पड़ेगा। एक मीटर क्यूब के लिए एक दशमलव पाँच दो मीटर क्यूब। तो और इतना मंगाने के बाद हम जब ढलाई करेंगे तो हमारा Material कम नहीं होगा। तो कैसी लगी जानकारी आप हमें शेयर ज़रूर करें और एस्टिमेशन से जुड़ी हुई किसी भी जानकारी के लिए आप हमसे पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि Civil engineering से रिलेटेड आपको वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद वीडियो पूरा देखने के लिए आपका।